ग्यान से बरलोग आगर मैध्विट सागर हेलो दोस्तों कैसे हो आप सब उमीद है सब अच्छे होंगे चलिए आज की क्लास में चलते हैं आज की इस लेक्चर में मैं आपको कंप्लेटिंग स्क्वाइर मैथड़ सिखाऊंगा और आपके दिमाग में यह आ रहा होगा कि कंप मिटल टरब से भी निकालते हैं हा बहु diarrhea फास्य मेस के और चली चली स्टार्ट करते आज करते हमारा कंपलेटिंग स्क्वार में तो आप heading ॢाल दो कि इसकी heading क्या है ठीक है तो heading डालो completing को दा कि स्कुरूर मैथड कि तो मैं एक ऊसन लेनेवाला हूं मैं एक ऊसन लेंगा लेंगा लोंगा या लेने वाला हूं जिसको मैं पहले splitting मिडर्टरम से करऊंगा या फिर मिडेल टर्म स्प्लेटिंग से जो आप बोलो बोल सकते हो और फिर उसको मैं कॉम्प्लेटिंग दस्क्वाइर में त्रिसे करौँगा ठीक है तो हम एक कोशन ने लेते हैं कॉर्टिटी क्यूकेशन का मालो मैं है तो रहते हैं तो आपको क्या मतनी स्प्लेटिंग मेरी स्प्लीटिंग मिडल ट्रम्श फ्लीटिंग मिडल ट्रम्श मैंठाट ठीक मिडल टरॉम मैं त्थिक बढ़े यह आपको बता रहा हूं तो अगर मैं इसमें करते हुआ है एड करने पर हमें क्या चीए 7 और मल्टिप्लाइग करने पर हमें क्या चीए आपका multiply करने पे हमेंच यह था A into C मतलब कि 10 और 10 की ऐसे factor जिसको plus minus करने पे 10 की ऐसे factor जिसको plus minus करने पे तो 7 आए और multiply करने पे क्या है 10 इन दोनों को मैं plus करता हूँ तो मेरा क्या 7 आएगा हाँ आएगा तो ठीक है बहुत मैं इसको क्या लिखुआ X square plus 2X plus 5X plus 10 इन दोनों में से common क्या है भई X क्या बच गया X plus 2 और इन दोनों में common क्या 5 यहां क्या बच गया X plus 2 equal to 0 यहां 0 भी है भई तो ठीक है भई तो हमारे जो factor हैंगे X plus 2 और X plus 5 यह जो आपके factor आए ठीक है भई X plus 5 equal to 0 अगर मैं इनको 0 के equal put करता हूँ अगर मैं इनको 0 के equal put करता हूँ तो मेरी जो X की value आएगी वो क्या आएगी भई X की value मेरी क्या आएगी है तो जो पहला answer आएगा वो minus 2 और जो second answer आएगा वो मेरा minus 5 है क्या अगर मैं completing square method से इसी question को करता हूँ क्या मेरे factor सेम आएगे या मेरे root सेम आएगे या फिर आपको zeros भी गोल सकते हो ठीक है भई ठीक है भई तो आपको splitting middle term revise हो गया होगा ठीक है भई और अब हम completing square method करेंगे जो कि एक असान method है तो हमारे जो इसके जो फैक्टरा है जो इसकी value आई एक्स की वो लिख लेते हैं कहां पे यहां पे लिख लेते हैं एक्स की जो value आई है हमारी वो क्या ही है minus 2 और minus 5 चलिए देखते हैं कि हमारे completing square method से क्या हमारे factory सेम आते हैं चलिए देखते हैं तो यही कोशन था ना आपका कि x square plus 7 x plus 10 तो भाई completing square method के कुछ step है तो आप step लिख लेना तो step first step यह है आपका कि भाई जो भी coefficient होगा x square को coefficient of x square coefficient of coefficient of किसका x square को जो coefficient होगा वो 1 होगा या फिर आप यह कहलो कि एक ही value क्या रहेगी आपकी 1 रहेगी है यह होता है यह हमसे हम क्या करते हैं plus-minus करते उसमें क्या करते हैं plus minus करते हैं कि स्को क्यों कोफीशेंट होता है हमाने ने किसका of x का x के coefficient को 2 से divide x के coefficient को 2 से divide जो हमारे x को coefficient उसको हम क्या करते है 2 से divide करते है और जो result आता उसके whole square उसके whole square को एक बार question में add करते है एक बार question में subtract करते है तो चले हम कर लेते हैं यहां हमारे x का coefficient क्या है 7 7 को अगर मैं 2 से divide करूँ 7 को अगर मैं 2 से दिवाड करूं तो हमारे 7 by 2 यह आएगा का हिसका whole square एक बर मैं question में add करूँगा एक बर मैं question में क्या करूँगा subtract करूँगा चलिए करते हैं तो हमारा यह क्या आया x square plus 7x plus 10 plus 7 by 2 का whole square minus 7 by 2 का whole square equal प्लस माइनस को लोगे ना जब यहा दो टो मले बढ़े एक तो बनेगा ए माइनस बी का होल स्कॉर जो क्या होता है एक बनेगा बातों हो च्वराह ऑल स्कॉर का और गाहे जो अ नामें X है जो भी यो मेरा कोफिशेंट ओफ एकस नहीं कहा है जो मारा X स्क्वेर और X और जो हमने एड़ किया है तो ठीक है रहां पीछ शिर्फ थीन न रखना है एक तो इसका किसका और एक आपको इसका ध्यान रखना है तो कैसे इसका इनका क्या फ्ररग है एक्स की तो जगा तो X आ जाएगा जैसे एक जगा तो X आ जाएग और बीगा तो बेंट गॉबनेगा रिपीट करता हूँ रिपीट करता हूं । यहां क्या है प्लस तो X प्लस 7 का होल स्क्वार ये बनेगा तो इसको मैं अपने क्या लिखाता है एक स्क्वार प्लस 7x प्लस 7x, प्लस 7y, ठीक हो बैए, एर इसको वो सोरी यहां पे 10 था, x² प्लस 7x प्लस 10, ठीक हो बैए, यह था, और यहां भी प्लस था, ठीक हो, मैं दूबारा बता हूँ, जब यह step कर लेते हो, जब यह step आप कर लेते हो, इस step करने के बाद, आपके दो फोन ले बनते हैं, a- को बनता है और है प्लस भी का होल स्कार मंता है ओ कैसे बनता है है आपको किन चीज़ों ऊहना है आपको सिर्फ तीन स्कॉयन को थे हैं वह तो एक स्कॉर 1 7x फ dispór Dan X 8-1 x अरे इन दोनों का क्या मत्रम है मतलब किसकी वैलू क्या है अगर यहाँ एक साथ यहाँ चीज को आप एड़ कर रहे हो तो उसका आपका स्कुएर बनेगा ठीक है यह 10 हो गया इसका हम सोल्फ करेंगे तो क्या जाए मारा 49 बाइ 4 सब्सक्राइब करेंगे अगर मैं स्वर्ट यहाँ लिए गया तो मेरा माइनसा एगा मैं सकते हैं då तो जीरो अगर मैं और सिंप्लिफाइए करता हूं तो मेरे क्या आएगा एक्स प्लस एउन बाई टू का होल स्कुर्ण एक्वल टू नैन बाई फूर ठीक है यहां तेक जो को डाउट आथ बोलो नहीं है चलिए आगे चलते हैं क्यों कुछ तो यहां को सम्झाओंगा एक बहुत ह mobil मेरे पास एक स्क्राव्ड की रख है और यहां मुझे फूर दी रख है तो मैं स्कूर D 2021 मोरा आएगा पहीं आएगा या नीए आएगा ब्रस करो माइनस एंड्या wine एक्सको सकता हूं इसको करते तुमरे जो एक्सा वालू क्या यह यह 3 by 2 है वहाँ जाके minus 7 by 2 एलसे मेरा सेम रहेगा तो 2 यह क्या हो जागा 3 minus 7 तो x equal to minus 4 by 2 तो x की value क्या आई minus 2 और यहां solve करता हूं तो मेरी क्या है कि minus 3 by 2 minus 7 by 2 तो x की value क्या है कि 2 minus 10 मतलब कि minus 5 तो x की value क्या यह मेरी minus 5 तो यह तो हम यह पता लग गया कि चाहिए हम splitting में ट्रम लगाए यह फिर completing square method लगाए जो हमारा answer वह सेम रहेगा जो हमारा answer वह सेम रहेगा तो ठीक है बार मैं दुबारा बता देता हूं completing square method अगर आपको समझ में नहीं तो एक बार मैं आपको दुबारा बताता हूं completing square method में करते कह रहां सिर्त स्प्स्टेप का यूज है मैं कहरा हूं simple method और 30 का यूज है उससे ज्याद आप step नहीं करो तो पहला step के है कि x square का coefficient वन और चेख एक स्क्टेवर का coefficient वन होना चैख यह x को पाउफिसेंट है है फिर हम क्या करते है जो एक बबर मेड कर ठेक यहां हो प्लस फॉल स्कार बढ़ता है तो जो अमारा x होता है खेंपाने वाला सायन होता है इंत को यह प्लस प्लस का है या फिर माइस का ठीक को यह एक से प leggños दाहे है कि जो B है वो क्या है तो चीज आप बार जो चीज आप कर रहे हो तो वह इस ही का कूर हो इस से शुनते हैं तो लेते हैं तो अच्छे से नोट करो और अगार आपको स्क्रेंशूट ले ने तो स्क्रीशोट ले सकते हो ठीक है अब नेक्स्ट कोशन कर रहे हैं कि जो मारे नेक्स्ट कोशन में असान सा कोशन लेता हूं फिर एक अच्छे से कोशन प्याएंगे कि मालो यही कोशन आपका एक स्कफवाइब स्क्राइब नोघ्या दो अकनरव कोशन करते हैंब करते मिश्टा गोई जो होते हैं करते हैं तो गोफिसेंट को एक बार एक बार डुरत करते हैं क्या करते हैं सब्सक्राइट करते हैं तो करते अननल डुछ्ट का It'll का whole square minus seven by two का whole square यह हम लिख सकते हैं मैंने लास्ट क्लास में बताया था लास्ट क्लास में सोरी अभी थोड़ी देर पहले आपको मैंने बताया था किसे को आई यह बताओ कि मैंने आपको आपके पास 100 रुपीज है मैंने आपको 50 रुपीज दिये और 50 रुपीज वाप जो क्या होता है a square b square my plus 2ab दूसरा method क्या आपको सबसे पहले देखना है x x के सामने क्या है और जो अपने एड किया है जिसका square बतलगी 7 x 2 का square अपने एड किया है तो 7 x 2 का यह holds कर रहेगा जिसी चीज को आप एड करते हो जिसका square यहां किसका square कर रहें 7 x 2 का square तो 7 x 2 का यह प्रफेक्ट square ठीक बई तो और जो बाकी बचा है उसको हम साथ में लिग लेता है तो इसको हम खोलेंगे तो क्या आ जाएगा 49 x 4 equal to जीज अब बताओ अब मुस्किल लग रहा है नहीं तो second question मरेंगे असान हो जाएगा x plus 7 by 2 का whole square अगर मैं इसको खोलता हूं तो मेरा lsm क्या आएगा 4 यह 48-49 by 49 equal to 0 अगर मैं और खोलता हूं तो x plus 7 by 2 का whole square अड़ी क्या हो जाएगा मेरा minus का 1 by 4 equal to 0 तो x plus 7 by 2 का whole square equal to 1 by 4 अगर मैं और simplify करता हूं तो मेरा क्या आएगा बाई minus 1 by 2 यह आएगा भई यह आएगा यह नहीं आएगा ठीक है और यहां पर 4 निया यहां पर 2 तो हम क्या लिखेंगे इसको एक बार लिखेंगे x plus 7 by 2 एक बार प्लस का 1 by 2 और एक बार क्या लिखेंगे x plus 7 by 2 माइनस का 1 by 2 तो इसको सिंप्लिफाइ करते हैं तो एक्स यह पुहाँ जाएगा तो माइनस का हो जाएगा तो 1 by 2 माइनस 7 by 2 एल सेम सेम रहेगा तो 2 1 minus 7 तो X की वेल्व क्या आएगे minus 6 by 2 और यहाँ पर क्या आएगा भाई इसको solve करेंगे तो minus 3 तो X की वेल्व माइनस 3 आए तो इसको हम solve करेंगे तो minus 1 by 2 minus 7 by 2 तो अगर और और solve करेंगे तो 2 minus 8 तो X की जो वेल्व आए मेरी क्या है minus 4 और minus 3 ठीक है भाई अब बता मुस्किल है completing the square method असान है बहुत ही असान method है और इसको और अच्छे से जानने के लिए मैं आपके लिए एक कोसन जो कि आखरी कोसन इस वीडियो का वह करवाता हूं आपको जो एक ओफिशेंट ओफ x square 1 आता है अगर और भी कुछ आ जाता है तो इसको हम कैसे solve करते वह देखते हैं चलिए आप इसको उतारिए जो हमारा कोसन है जो हमारा कोसन है तो भाई माल आपको कोसन दे रखा यह कि भाई 2x square minus 5x plus 3 equal to 0 2x square minus 5x plus 3 equal to 0 आपको यह कोसन दे रखा है और यह सैद आपका example 7 भी है ncati का example 7 भी है ठीक है तो आपको क्या करना है तो यह पहले तो आपको check करना कि coefficient of x square 1 है या नहीं है तो यह नहीं है तो हम क्या करेंगे पूरी equation को divide करेंगे on dividing on dividing that on dividing of the equation equation by two on dividing both side लिखले ना भाई both side both side ठीक है on dividing both side of the equation by 2 ठीक है अगर मैं पूरी केस्ट को टू से डिवाइड करता हूं तो कर लेते हैं 2x square by 2 minus 5x by 2 plus 3 by 2 equal to 0 by 2 तो इसे तो कोई फरक ने पढ़ने वाड़ा लिख लेता मैं तो ऐसे लिख लिख लिए आपके लिए तो यह क्या हो जाएगा x square minus 5 by 2 x plus 3 by 2 equal to 0 तो पहली condition हमारी satisfy होगी कि x square का coefficient है वह वह न है है या नहीं है तो second step हम क्या करते है जो हमारी left hand side है उसका जो x का coefficient अब बताओं यहां x का coefficient क्या है x का coefficient क्या है 5 by 2 x का coefficient क्या है 5 by 2 को 2 से डिवेड़ी है फिर मैं कहा सकता हूं 1 by 2 से multiply तो मिरए result क्या है ऑगा 5 by 4 मिरए और 5 by 4 का square 1 ग। पर कोशन में आड करना है एक बर क्या करना है separate करना है तो लिख आ गहाले vidéo x wrinkles 3 by 2 प्लेस फाइब बाए 5 बैस फोर एक बाए 1 का स्क्वेड एक बार का Below एक पर क्या करना है सब्ट्राइट करना एकवल टूजीरो यहां तक किसी गए डूटा था बोलो नहीं यह ना बई फिर मैंने आपको बोला था कि बैए दो फोन ले मनेंगे क्या फोन ले मनेंगे एक तो यह पलस बीकॉल सुखर बनेंगा यह मैने स्पीकल्स करवनें तो ठीक जो चीज आपने एड़के उसका प्रफेक्ट स्क्वेर और बाकी बचा क्या प्लस 3 by 2 और माइनस 5 by 4 का होल स्क्वेर ठीक है भई बाकी बचा यह एज इस इस ठीक है यहां तक को डाउट है तो बोलो यहां तक समझी में आगा भई अब बताओ समझी में कि अगर एक स्क्वेर का कोफिशेंट बन यहां तो बन बनाओ फिर जो अमने लास्ट दो कोशन में करें वैसे हम इसको करेंगे ठीक है अगर मैं स्कोर सॉल्फ करता हूं तो क्या आएगा 5 by 4 का होल स्क्वेर प्लस 3 by 2 यह क्या हो जाएगा भई 25 by 16 equal to 0 एक और चीज मैं बता द यह आएगा x2 minus 5 by 2 x plus 25 by 16 मेरा आएगा या नहीं आएगा भई check कर लो क्या equal आएगा या नहीं आएगा मैं तो minus 5 by 2 x नहीं है है या नहीं है एच्छे तो आप ऐसे कर लो यह फिर मिला वड़ा मेथड हो कर लो कि जिसको जिसका स्कुर आपने एड कि है जिसका स्कुर आपने एड और सब्टैट कि है वह नमबर और एक्स के सामने प्लस है तो प्लस माइनस है तो माइनस उसका प्रफेक्स कर रहेगा याद करने वुजुरूत नहीं है ठीक है तो आगे चलते हैं हमारा हां यहां तक कोई डाउटा कर रहे हैं है आप अचछे से नजर भी आ रहे होंगी तो अहुंगा आफ का X-5 by 4 का whole square अगर मैं इसको solve करता हूँ कितना आएगा 16 आएगा तो true के table में section कब आता है 8 time तो 3 8s are 24 3 8s are 24 minus 25 equal to 0 अगर मैं और solve करता हूँ तो मेरे क्या आएगा यह आएगा आपका minus 1 by 16 equal to 0 अगर मैं और solve करता हूँ इसको तो मैं इसको वहाँ ले जाता हूँ तो X-5 by 4 का square यह आजाएगा 1 by 16 और आपको यह पता है कि अगर मैं इसमें इसकरता हूँ तो मेरे क्या आएगा प्लस माइनस का 1 by 4 यह आएगा या नहीं आएगा यह बताओ आएगा या नहीं आएगा ठीक है भई आगे चलते हैं आगे करते हैं हमारा इसमें हम क्या करते हैं एक बार हम लेते हैं प्लस का एक बार हम क्या लेते हैं 1 by 4 प्लस का एक बार हम क्या लेते हैं 1 by 4 माइनस का ठीक है भई तो हम करते हैं तो अगर मैं प्लस का लेता हूँ तो मेरा क्या आजाएगा 1 by 4 plus 5 by 4 जो आएगा मेरा क्योंकि वहाँ जाएगा 4 6 by 4 ये मेरा क्या आएगा 3 by 2 तो x की value आएगा 3 by 2 आपको नजर आ रहे हो यहाँ तक ठीक है और एक value क्या आएगे आपकी x minus 1 by 4 plus 5 by 4 तो ये क्या आएगे भई 4 है तो ये क्या आएगे भई आपकी 4 by 4 एक x की value आईगे है आपकी 1 एक x की value यहाँ लिके लो भई अगर नजर निया तो x की value 1 आएगी और एक आएगे आपकी x की value 3 by 2 ठीक है भई ये आपका क्या था आप अच्छे से उतार लो इसको अग अब आपको नजर आओ तो यह बता देना मुझे नजर आ रहा है अच्छे से नजर आ रहे होगा अच्छी बात है तो भाई अब मुझे यह बताओ अब मुझे आप यह बताओ कि completing square method यह पूरा अच्छे से उतार लो अब मुझे बताओ कि completing square method समझ में आया यह नहीं आया इसके बाद हम 4.3 नहीं करेंगे मैं आपको quadratic formula करवाँगा अगर मैंने जितनी वी वीडियो इस चैनल पे बढ़ाई है अगर उन वीडियो में आपको को doubt है तो comment section में जरूर करना thank you very much